हेलो बच्चों, आज हम लोग बात करेंगे विलयन के अणुसंख्य गुणधर्म में एक हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्वथनांक तथा क्वथनांक का उन्नयन। क्वथनांक क्या होता है और क्वथनांक में उन्नयन कितना होता है, कैसे उन्नयन होता है, इसके बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो सबसे पहले हम लोग क्वथनांक के बारे में जानेंगे। किसी द्रव का क्वथनांक वह ताप है, किसी द्रव का क्वथनांक वह ताप है जिस पर इसका वाष्प दाब एक वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। किसी द्रव का क्वथनांक वह ताप है जिस पर इसका वाष्प दाब एक वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाता है। या फिर हम लोग कह सकते हैं कि किसी द्रव का क्वथनांक वह निश्चित ताप है जिस पर उस द्रव का वाष्प दाब बढ़कर एक वायुमंडलीय दाब या फिर छिहत्तर सेंटीमीटर के बराबर हो जाता है। हमारा कहलाएगा क्वथनांक कहलाएगा। तो हम लोग क्वथनांक में उन्नयन मतलब क्वथनांक में कितने की वृद्धि हो रही है इसके बारे में जानेंगे। तो जैसे हम लोग किसी विलायक की बात करते हैं तो किसी विलायक का वाष्प दाब, किसी विलायक का वाष्प दाब सबका अपना अपना एक निश्चित वाष्प दाब होता है, किसी विलेय की उपस्थिति में कम हो जाता है। यदि कोई भी विलायक है, हम कह सकते हैं कि मान लीजिए हमारा पानी है, पानी जो है हम कहते हैं कि 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर उबलने लगता है, तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर उबलने लगता है, मतलब वहाँ पर वेपर बनना स्टार्ट हो गई। उसी पानी में, विलायक में हम कोई थोड़ा सा नॉन वोलाटाइल सबस्टेंस को ऐड कर देते हैं तो उसकी उपस्थिति में, विलेय की उपस्थिति में उसका जो वाष्पदाब होता है वो कम हो जाता है। जब वाष्पदाब कम होगा तो एक वायुमंडलीय दाब वाष्पदाब करने के लिए हमको टेम्परेचर को और बढ़ाना पड़ता है, क्योंकि किसी विलायक का वाष्पदाब किसी विलेय की उपस्थिति में कम हो जाता है। तो जो जितनी कमी हुई है उसको हमको बढ़ाना पड़ेगा। तो क्या बढ़ाना पड़ेगा? टेम्परेचर बढ़ाना पड़ेगा। अर्थात शुद्ध विलायक का जो क्वथनांक होता है विलयन के क्वथनांक से कम हो जाता है। शुद्ध विलायक का क्वथनांक ज़्यादा होता था, शुद्ध विलायक क्वथनांक विलयन के क्वथनांक से कम हो जाता था। या फिर कह सकते हैं जो हमारा विलयन का क्वथनांक होता है वो हमारा बढ़ जाता है। अतः विलेय की उपस्थिति में विलायक के क्वथनांक में जो वृद्धि होती है उसे हम लोग क्वथनांक उन्नयन कहते हैं। तो साधारण भाषा में हम लोग बात करें कि हमारा पानी है, वाटर है, ये हमारा सबसे अच्छा विलायक होता है। ये 100 डिग्री सेल्सियस पर ये वाष्प में वेपर में परिवर्तित होना स्टार्ट हो गया। अब उसी में हम नमक मिला दें, चीनी मिला दें, तो नमक और चीनी की उपस्थिति के कारण अब ये 100 डिग्री सेल्सियस से हो सकता है कि 102 डिग्री सेल्सियस ताप पर उबलने लगे, 103 डिग्री सेल्सियस ताप पर उबलने लगे। तो 103 माइनस सौ इसके बीच में जो हमारा टेम्परेचर आएगा वही हमारा हो जाएगा क्वथनांक में उन्नयन। तो कहने का मतलब हुआ किसी विलायक का वाष्प दाब किसी विलेय की उपस्थिति में कम हो जाता है, अर्थात शुद्ध विलायक का क्वथनांक विलयन के क्वथनांक से कम होता है। अतः विलेय की उपस्थिति में विलायक के क्वथनांक में जो वृद्धि होती है उसे हम क्वथनांक उन्नयन कहते हैं। उन्नयन का मतलब यहाँ पर वृद्धि होना क्वथनांक में। तो राउल्ट के नियम के अनुसार किसी विलायक के क्वथनांक में उन्नयन विलेय के मोलर सांद्रण या फिर कह सकते हैं मोललता के अनुक्रमानुपाती होता है। किसी विलायक के क्वथनांक में उन्नयन विलेय के मोलर सांद्रण के अनुक्रमानुपाती होता है। तो हम कह सकते हैं राउल्ट के नियम के अनुसार किसी विलायक के क्वथनांक में उन्नयन विलेय के मोलर सांद्रण मतलब मोललता के समानुपाती होता है, मोललता के समानुपाती होता है। तो डेल्टा टी भी ये हमारा हो जाएगा क्वथनांक में उन्नयन is directly proportional to small M मतलब मोललता के। अब यहाँ पर हम लोग प्रोपोर्शनल को हटा देंगे, ये हमारा इक्वेशन मिल जाएगा delta T V is equal to K V into M, जहाँ पर के वी जो हमारा होता है मोलल उन्नयन स्थिरांक होता है। अब मोललता होता क्या है कि 1000 हमारा किलोग्राम विलायक है, उस 1000 किलोग्राम विलायक में उपस्थित ग्राम अणुओं की जो संख्या होती है वही हमारी मोललता कहलाती है। तो delta T V is equal to हो जाएगा हमारा के वी स्मॉल डब्लू, ये हमारा होता है विलेय का ग्राम में भार बटे विलेय का अणुभार इंटू वन थाउजेंड अपान में विलायक का भार किलोग्राम में। तो कुल मिला के यहाँ से यदि हम एम निकालें, अणुभार निकालें, तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा <coughs> एम बराबर one thousand into K V into W अपान में delta T V into capital W, ये हमारा हो जाएगा मोललता के द्वारा हम लोग कैसे किसी भी <coughs> किसी भी <coughs> क्वथनांक का या हम लोग कह सकते हैं कि किसी भी अवाष्पशील विद्युत अपघट्य की उपस्थिति में यहाँ पर क्वथनांक में उन्नयन होता है उसका हम लोग अणुभार कैसे निकालते हैं। यहाँ पर हमारा जो डेल्टा टी भी होता है ये क्वथनांक में उन्नयन होता है, जहाँ के बी बराबर हमारा हो जाएगा मोलल उन्नयन स्थिरांक है, अर्थात किसी विलायक के 1000 ग्राम में यदि किसी विद्युत अनपघट्य का एक मोल घुला हो तो उसके क्वथनांक में जो उन्नयन होता है उसे हम लोग विलयन का मोलल उन्नयन स्थिरांक कहते हैं। जहाँ के बी हमारा होता है मोलल उन्नयन स्थिरांक, अर्थात किसी विलायक के 1000 ग्राम में यदि किसी विद्युत अनपघट्य का नॉन वोलेटाइल सबस्टेंस का एक मोल घुला हो तो उसके क्वथनांक में जो उन्नयन होता है, उसके क्वथनांक में जो वृद्धि होती है उसे उस विलयन का मोलल उन्नयन स्थिरांक कहते हैं। तो कुल मिला के यहाँ हम यदि हमको निकालना हो कि मोलल उन्नयन स्थिरांक क्या होता है तो delta T V equal to हो जाएगा के वी इंटू डब्लू अपान में M into one thousand अपान में कैपिटल डब्ल्यू। यदि हम यम का मान निकालें तो यहाँ पर हमारा हो जाएगा यम, यहाँ पर हमारा अणुभार हो जाएगा one thousand into K V into W upon में delta T V into capital W. तो यहाँ से हमको यहाँ पर यम का मान निकल जाएगा। एक चीज़ ध्यान रखने वाली बात यहाँ पर होती है, जैसे हम लोग कहें कि किसी द्रव का जो क्वथनांक होता है और उबलने का जो तापक्रम होता है वो अलग अलग हो सकता है। क्वथनांक अलग हो सकता है और उबलने का तापक्रम अलग अलग हो सकता है, लेकिन जो हमारा क्वथनांक होता है वो निश्चित होता है। जैसे हम लोग बात करें पहाड़ों पर जो हमारा पानी होता है जल्दी उबलता है, जैसे 100 डिग्री सेल्सियस से कम ताप पर पानी का जो हमारा क्वथनांक होता है 100 डिग्री सेल्सियस होता है। यदि इसी पानी को हम लोग पहाड़ों पर बॉयल करें तो यहाँ पर 100 डिग्री सेल्सियस से कम ताप यहाँ पर लगेगा। लेकिन वही पानी यदि हम प्रेशर कुकर में उबालें तो 100 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा ताप पर उबलता है। तो यहाँ पर जो क्वथनांक होता है ये 100 डिग्री सेल्सियस ताप से ज़्यादा हो जाएगा, परंतु जो पानी का निश्चित क्वथनांक होता है वो हमारा 100 डिग्री सेल्सियस ही होता है। यदि हम कहें कोई भी द्रव उबलने लगेगा तो उसका जो वाष्प दाब होगा वो वायुमंडलीय दाब के बराबर हो जाए, परंतु ऐसे तापक्रम को हम लोग क्वथनांक नहीं कहते। क्वथनांक कम भी हो सकता है, क्वथनांक हमारा ज़्यादा भी हो सकता है। ये उबलने का तापक्रम होता है, कम भी हो सकता है हमारा और ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन जो हमारा क्वथनांक होता है हमारा फिक्स होता है सौ डिग्री सेल्सियस। हम लोग एग्जाम्पल के बारे में बात करें तो ये हमारा पानी का है। यदि हम लोग क्वथनांक एवं क्वथनांक उन्नयन को ग्राफ के द्वारा रिप्रेजेंट करें तो कैसे हम लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। एक यहाँ पर हमारा एक्स एक्सिस है, ये हमारा वाई एक्सिस है। यहाँ पर देख रहे हैं एक्स एक्सिस पर हमने टेम्परेचर को लिया है और वाई एक्सिस पर हमने वेपर प्रेशर को लिया है, और यहाँ पर जो पॉइंट है यहाँ पर हमारा जो वेपर प्रेशर है वन ए टी एम है। अब यहाँ पर लोग देख रहे हैं कि जैसे जैसे हम कोई भी, सबसे पहले हम सॉल्वेंट की बात करेंगे, हमारा शुद्ध विलायक है पानी है। अब पानी जो है जैसे जैसे हम टेम्परेचर को बढ़ाते जाएंगे यहाँ पर एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पर हमारा बढ़ेगा। तब यहाँ पर देखिएगा जो हमारा टेम्परेचर हो रहा है, टेम्परेचर को जैसे जैसे हम लोग बढ़ा रहे हैं तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर, तीन सौ तिहत्तर केल्विन ताप पर पानी जो होता है वो वेपर में परिवर्तित होना स्टार्ट हो जाता है। मतलब पानी हमारा कैसा था, शुद्ध विलायक था। जैसे जैसे यहाँ पर वन ए टी एम यहाँ पर ये प्रेशर पहुँचा तो जो सॉल्वेंट है शुद्ध विलायक है, इसका जो तापक्रम होता है तीन सौ तिहत्तर केल्विन पर ये उबलने लगा। अब इसी पानी में हम क्या करते हैं, थोड़ा सा कोई भी नॉन वोलाटाइल सबस्टेंस ऐड कर देते हैं, नमक ऐड कर दे रहे हैं, चीनी को ऐड कर दे रहे हैं, तब हो सकता है कि जो पानी का क्वथनांक है भी 100 डिग्री सेल्सियस ताप पर ये उबल रहा था, अब वो बढ़ करके 375 केल्विन हो गया। लेकिन जैसे ही हमने इस सॉल्वेंट में कुछ सबस्टेंस को यूज किया, चीनी को मिलाया, नमक को मिलाया, तो अब ये हमारा सोल्यूशन हो गया, विलयन हो गया।
तो अब यहाँ पर वन एटीएम प्रेशर करने के लिए हमको टेम्परेचर को बढ़ाना पड़ेगा। तो तीन सौ तिहत्तर केल्विन से बढ़ करके हो सकता है हमारा तीन सौ पचहत्तर केल्विन हो जाए, तीन सौ छिहत्तर केल्विन हो जाए। तो जो तीन सौ पचहत्तर केल्विन था वो सॉल्वेंट का टेम्परेचर था, जिसे हम लोग टी वी not से रिप्रेजेंट किए। और जब यहाँ पर क्वथनांक में उन्नयन हुआ, सोल्यूशन के क्वथनांक में उन्नयन हुआ, तो तीन सौ पचहत्तर केल्विन हो गया, तो यहाँ पर हमारा हो गया टी वी हो गया। तो जैसे जैसे हम लोग टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं वैसे वैसे जो हमारा क्वथनांक है सॉल्वेंट का, जैसे उसमें हमने नॉन वोलेटाइल सबस्टेंस को यूज किया, अब उसका जो क्वथनांक हो गया वो हमारा तीन सौ पचहत्तर केल्विन हो गया, बढ़ गया। तो यहाँ पर हम लोग निकाल सकते हैं कितने क्वथनांक में उन्नयन हुआ। तो डेल्टा टी वी और टी वी के बीच में जो अंतर होता है, जितने टेम्परेचर का अंतर होता है, वही हमारा क्वथनांक में उन्नयन हो गया। तो जो डेल्टा टी वी हो जाएगा वो T V minus T V dash. हमको कह सकते हैं कि टी वी जो हमारा नाट है ये तीन सौ पचहत्तर केल्विन, सॉरी तीन सौ तिहत्तर केल्विन है, जबकि जो हमारा टी वी है ये हमारा विलायक का ना हो करके ये विलयन का हमारा टेम्परेचर है, जबकि हमारा टी वी जो है विलायक का टेम्परेचर है। इसी विलायक के टेम्परेचर में हमने नॉन वोलेटाइल सबस्टेंस को यूज किया, उसका जो क्वथनांक है, उसका जो Boiling point है वो एलिवेट होकर के तीन सौ पचहत्तर केल्विन हो गया। तो डेल्टा या फिर T V minus T V naught is equal to हो जाएगा डेल्टा टी वी। ये जो हमारा डेल्टा टी वी है ये क्वथनांक में उन्नयन है कि कैसे हम लोग नॉन वोलेटाइल सबस्टेंस के प्रेजेंस में जो हमारा प्योर सॉल्वेंट होता है वो तुरंत सोल्यूशन में कन्वर्ट हो जाता है और जो सोल्यूशन का टेम्परेचर होता है वो बढ़ जाता है और उसका जो वाष्प दाब होगा वो एक एटीएम तभी होगा जब हम टेम्परेचर को यहाँ पर बढ़ाएंगे। तो इन दोनों टेम्परेचर के बीच में जो अंतर होता है डेल्टा टी वी, ये हमारा क्वथनांक का उन्नयन है।